बीते 2 जून को ओडिशा के बालासोर में भयानक train accident में 275 लोगों की जान चली गई। इस हादसे को लेकर आज रेलवे बोर्ड ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पूरी घटना को विस्तार से समझाया। रेलवे बोर्ड की सदस्य जया वर्मा ने कहा कि सिर्फ कोरोमंडल एक्सप्रेस हादसे की शिकार हुई है, ओवरस्पीडिंग जैसी कोई बात नहीं है। ओडिशा के बालासोर में हुए भीषण train accident को लेकर रेलवे बोर्ड ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पूरी घटना समझाई है। रेलवे बोर्ड की सदस्य जया वर्मा ने कहा कि सिर्फ कोरोमंडल एक्सप्रेस हादसे का शिकार हुई है। उन्होंने कहा कि हम कुछ गलतफहमियों को लेकर जानकारी देना चाहते हैं ताकि स्थिति स्पष्ट हो। उन्होंने कहा कि सबसे पहले रिलीज फॉर रेस्क्यू किया और जब यह कंप्लीट हो गया तब हमने रिस्टोरेशन प्रक्रिया शुरू की। उन्होंने कहा कि बालासोर जिले में बहनगा बाजार रेलवे स्टेशन है। यह हादसा 2 जून की शाम छह बजकर पचपन मिनट बजे हुआ। कोरोमंडल एक्सप्रेस दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इस स्टेशन पर जो दूसरी गाड़ियां खड़ी थीं, वह इसकी चपेट में आ गईं। उस समय स्टेशन से दो मेल एक्सप्रेस गाड़ियों को अलग-अलग दिशाओं से गुजरना था। स्टेशन पर दो मेन लाइन हैं, जहां train बिना रुके जाती है और बगल में जो दो लाइन हैं, उन्हें लूप लाइन कहा जाता है, जहां हम गाड़ी को रोकते हैं। हावड़ा की दिशा से शालीमार रेलवे स्टेशन से कोरोमंडल एक्सप्रेस चेन्नई जाने के लिए आ रही थी, जिसके लिए सिग्नल ग्रीन थे और सब कुछ सेट था। ओवरस्पीडिंग की कोई बात नहीं थी और पायलट को सिग्नल ग्रीन दिख रहा था, इसलिए उसे सीधा जाना था। ग्रीन सिग्नल के मुताबिक ड्राइवर को अपनी तय स्पीड के अनुसार बिना रुके आगे जाना था, इसलिए वह 128 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जा रहा था। यशवंत एक्सप्रेस भी 126 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आ रही थी। ओवरस्पीडिंग की कोई बात नहीं थी। पायलट को सिग्नल ग्रीन दिख रहा था, इसलिए उसे सीधा जाना था। रेलवे बोर्ड की सदस्य ने कहा कि रेल मंत्री पिछले 36 घंटे से मौके पर हैं और सभी तरह के ऑपरेशन और मदद बचाव कार्य को मॉनिटर कर रहे हैं। प्राथमिक जांच के मुताबिक जो कारण अब तक सामने आए हैं, उसमें सिग्नलिंग में कोई परेशानी पाई गई है और रेलवे सेफ्टी के कमिश्नर की निगरानी में जांच चल रही है। उनकी जांच पूरी हुए बिना हम ज्यादा कुछ नहीं कह सकते। कोरोमंडल एक्सप्रेस train बेहद सुरक्षित है और आमतौर पर यह पलटती नहीं है। इस केस में ऐसा हुआ है कि इस स्पीड में जब टकराव का पूरा इम्पैक्ट train पर आया तो दुनिया में ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं है जो इसके इम्पैक्ट को रोक सके। आयरन से भरी हुई मालगाड़ी की सेंटर ऑफ ग्रेविटी और उसके भार के चलते इम्पैक्ट पैसेंजर train पर आया। मालगाड़ी अपनी जगह से बिल्कुल नहीं हिली।